नमस्कार दोस्तों, मैं आप सबका Sushil Tiwari. और सुबह का समय था जब सभी लोग उस मैच को देख रहे थे और मीराबाईचानू से पहले वो मुकाबला हो रहा था, भारत और ऑस्ट्रेलिया का हॉकी का मैच। और भारत बहुत ही अच्छा खेल रही थी और एक समय हमने तीन एक के अंतर से दो गोल से हम आगे थे, मगर तीसरे हाफ के ख़त्म होते होते न्यूजीलैंड ने गोल कर दिया और स्कोर हो गया दो तीन का अंतर रह गया। चौथा क्वार्टर शुरू हुआ और भारत ने शानदार हॉकी का प्रदर्शन किया और भारत की सभी टीम रक्षा पंक्ति में शानदार काम कर रही थी, मगर अंतिम समय में जो डर था हमको कि नहीं हम गोल खा जाते हैं, यहाँ पर अट्ठाईस सेकेंड बाकी थे मैच के और फिर एक बार मिला था पेनल्टी कॉर्नर न्यूजीलैंड को, मगर भारत के गोलकीपर की तारीफ करनी होगी पी आर श्रीजेश, जो कि इस समय दुनिया के सबसे बेहतरीन गोलकीपर हैं। उन्होंने शानदार बचाव किया और भारत ने न्यूजीलैंड को तीन दो के अंतर से पराजित किया। उसके बाद मुकाबला था, सबकी नज़रें थीं मीराबाईचानू पर। मीराबाईचानू ने शानदार प्रदर्शन किया और सिल्वर मेडल अपने नाम किया। उनसे ऊपर थी चाइना की रेसलर और तीसरे स्थान पे जो थी वो मलेशिया के खिलाड़ी थी और भारत के लिए पहला पदक आया। इसके बाद मीराबाईचानू के बाद आज भारत ने जितने भी मैचेस खेले बहुत ही शानदार मैचेस खेले। चाहे भारत की बैडमिंटन मिश्रित टीम थी, वहां पर चिराग रेड्डी ने शानदार प्रदर्शन किया। और मैं आपको बता दूं, चाइनीज ताइपे के तीसरे वर्ल्ड रैंकिंग उनकी तीसरी है, उन खिलाड़ियों को भारत ने परास्त किया क्योंकि इनकी रैंकिंग जो भारतीय खिलाड़ी है इनकी दसवीं रैंकिंग है और शानदार मुकाबला था, सबने देखा उस मैच को। निराशा हाथ लगा उस समय, उस समय थोड़ी सी निराशा हाथ लगी जब साई प्रणीत इजरायली खिलाड़ी से, जो कि अनजान खिलाड़ी था, वो मुकाबला हार गए और वो अपने प्रदर्शन जैसा वो खेलते हैं वैसा नहीं कर पाए बी साई प्रणीत। उसके बाद का मुकाबला था अचल शरत कमल और मोनिका बत्रा जो कि खेल रहे थे, वो भी मुकाबला हम हार गए, वो टॉप सीड खिलाड़ी थे, मगर मोनिका बत्रा ने अपने एकल के मैच को जीत लिया और भारत के लिए आज का दिन काफ़ी शानदार रहा। इसके साथ ही दीपिका कुमारी जो अपने इवेंट में आगे बढ़ी हैं, मगर वो मिश्रित में भी भारत को हार का सामना करना पड़ा। वहाँ पे हम फिर एक बार कोरिया के हाथों पराजित हुए। मगर इसके साथ ही सबसे बड़ी खबर आई यहाँ पर पिस्टल किंग सौरभ चौधरी ने। सौरभ चौधरी क्वालिफिकेशन में छठवें स्थान पे थे, मगर कुछ निशाने पिस्टल के तो वो दूसरे स्थान पर आ गए। सौरभ चौधरी इस समय फाइनल में जा चुके हैं। भारत के pistol king Saurabh Chaudhary final में जा चुके हैं, जो कि पदक की सबसे बड़ी उम्मीद है। मगर अभी कुछ ही समय पहले भारत के विकास कृष्ण यादव जापान से वो मुकाबला हार गए, जापानी खिलाड़ी से उनका मैच था। वहाँ पे विकास कृष्ण अपने जिस प्रदर्शन के लिए वो जाने जाते हैं वो प्रदर्शन दोहरा नहीं पाए और भारत के लिए सबसे निराशा मीराबाई चानू मेडल लेकर आई, सिल्वर मेडल उन्होंने अपने नाम किया। इसके साथ ही पिस्टल किंग सौरभ चौधरी भी फाइनल में जा चुके हैं और मोनिका बत्रा भी अपना मुकाबला जीत चुकी हैं। तो अभी आज का दिन भारत के लिए मिला जुला था। अभी मुकाबला महिलाओं का होना बाकी है जो कि भारत और ऑस्ट्रेलिया से मुकाबला होगा। मैं और भी ओलंपिक के जो भी भारतीय खिलाड़ियों का प्रदर्शन है उस पर मैं बारीकी नज़र रख रहा हूं, आप तक लेकर आऊँगा। मेरा वीडियो बताइएगा कैसा लगा, मैं फिर लेकर आऊँगा ओलंपिक के इवेंट हर दिन। मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और शेयर करें।